नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर झारखंड में होने वाली जेटेट परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको हम बताते चले, झारखंड में जो झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा होने जा रही है, तो विज्ञापन निकलते के साथ ही आपको बाजार में बहुत सारे बाजारू किताब मिलेंगी और आप वहीं से लेकर के तैयारी करने लगते हैं, जिससे यहाँ पर बहुत कम प्रश्न आपको भिड़ते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी आप यहाँ पर सफलता नहीं प्राप्त कर पाते हैं। तो यदि आप झारखंड में होने वाले शिक्षक पात्रता परीक्षा में पास करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर झारखंड में सरकारी स्कूलों में मिलने वाले जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अभी झारखंड में जितना भी जेएसएससी एग्जाम ले रही है या जैक एग्जाम ले रही है, वह पाठ्य पुस्तक पर आधारित होता है। तो पाठ्य पुस्तक पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स, पीडीएफ और यहाँ से जुड़ करके यदि आप तैयारी करते हैं तो 101% झारखंड में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में आप पास कर सकते हैं। और यहाँ से सारे नोट्स को लेकर के पढ़ लेंगे, क्योंकि जेसीईआरटी के टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्न सभी सब्जेक्ट का बना हुआ है और साथ में यहाँ पर जो है आपको उसका ट्रिकी भी नोट्स दिया जा रहा है। तो यदि आप झारखंड में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा या झारखंड सहायक आचार्य परीक्षा किसी की भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जुड़े हुए जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक के माध्यम से सारी तैयारी कर सकते हैं, सारे नोट्स ले सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक पेपर की तैयारी एक हज़ार रुपये में और दोनों पेपर की तैयारी पंद्रह सौ रुपये में लाइफ टाइम के लिए करवाई जा रही है। तो क्लास शुरू हो गए हैं, आप सभी जुड़ करके अभी से ही तैयारी कर देंगे और यह एक बार की परीक्षा के लिए लाइफ टाइम आपकी फ़ी होगी, दोबारा आपसे फ़ी नहीं ली जाएगी। तो आपको जैसे ही वीडियो मिलता है, आप हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर देख रहे हैं, इस मोबाइल नंबर से संपर्क कर लेंगे और तैयारी के लिए जुड़ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर।
घात समीकरण p x square plus q x plus c बराबर जीरो हो तो उसके मूलों के योगफल का मान कौन होगा, आपको बताना है। ठीक है, देखिए यह प्रश्न आपका किससे है, यह द्विघात समीकरण का है। ठीक है, और आप लगभग जगह देखिएगा तो आपको क्या है, तो सिर्फ कॉम्पिटेटिव एग्जाम का लूसेंट का तैयारी करवाया जाता है, जबकि अभी झारखंड में या अन्य किसी राज्य में जिससे में भी परीक्षा हो रही है, लगभग उस राज्य के टेक्स्ट बुक का लगभग सभी प्रश्न पूछा जा रहा है और वो जो है आपका एनसीईआरटी किताब का लीजिए या जेसीईआरटी का, तो आपको पढ़ना इसी को है और इसको जरूर बना लीजिएगा। और द्विघात समीकरण से एक प्रश्न झारखंड के किसी भी एग्जाम में आप जाइएगा जिसमें मैथ का सिलेबस आपका होगा तो वहाँ से एक प्रश्न देखिएगा हमेशा रहता है। ठीक है, तो एग्जाम अगर देते हैं तो ठीक है, नहीं देते हैं तो जेएसएससी का प्रश्न पत्र बहुत सारा पड़ा हुआ है जिसमें हम लोग देखते हैं तो वो सारा चीज़ मिल रहा है। तो आपको यहीं से तैयारी करना है, सारा जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का यानी सिक्स टू टेन तक का कर लेना है कंप्लीट। यहाँ से एट्टी परसेंट रिजल्ट आपका होने का पूरा संभावना रहता है। तो आप सभी का अगर मैथ सब्जेक्ट है तो आप जरूर यहाँ पर जुड़ करके तैयारी कर लीजिएगा, सारा नोट्स पीडीएफ बना हुआ है।
चलिए तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि मूलों का योगफल क्या होगा, तो आप सभी जानते होंगे मूलों का योगफल यानी इसको कहते हैं हम लोग अल्फा प्लस बीटा और बराबर होता है देखिए माइनस बी बाई ए, ठीक है, माइनस बी बाई ए। मूलों का योगफल कभी भी, इसके पहले भी देखिए अभी तक गणित का जो है यहाँ पर सवा क्लास चल रहा है यह, तो आप सभी अगर जुड़े होंगे तो देख लिए होंगे, तो सारा प्रैक्टिस सेट आपको करवा दिया जा रहा है। मैथ का तो हंड्रेड परसेंट यहाँ से भिड़ना ही भिड़ना है। तो मूलों का योगफल देखिए क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी बाई ए, इसी को कहते हैं। ये आपका फॉर्मूला हो गया, इसको आपको दिमाग में बैठा लेना है, ठीक है। अब रही बात कि यहाँ पर बी कौन होगा और ए कौन होगा, ये आपको जानना पड़ता है। तो देखिए एक्स स्क्वायर के साथ जो यहाँ पर राशि रहती है उसको हम लोग कहते हैं पी, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं ए, ठीक है। तो ए का मान क्या है, तो एक्स स्क्वायर के साथ पी है, इसलिए ए का मान पी है। अब एक्स के साथ जो राशि रहेगी उसको कहते हैं बी, तो बी बराबर क्या हो गया यहाँ पर क्यू हो गया। और बाकी जो यहाँ पर अचल राशि है उसको हम लोग कहते हैं सी, और सी बराबर ऑलरेडी सी ही दिया हुआ है, ठीक है। फार्मूला मेरा क्या था, minus B by A, minus B by A, यही फार्मूला था। तो अब देखिए यहाँ पर माइनस बी बाई ए, तो बी का वैल्यू आपका कितना दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है ना, तो यहाँ पर सूत्र में माइनस है, और फिर बी का मान रखना है, तो बी का मान कितना है, क्यू है। अब देखिए बाई ए, ए का मान देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, पी, तो यहाँ पर हो जाएगा पी, यही हो गया इसका राइट आंसर। यानी क्या हो गया, तो इसका आंसर आया माइनस माइनस बी का मान आया क्यू और ए का मान आया पी, यानी माइनस क्यू बाई पी, यही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। माइनस क्यू बाई पी किस में है आप देख लीजिए, तो माइनस क्यू बाई पी जो है आपका देखिए यहाँ पर सी में है, यही आपका राइट आंसर हो गया। अब देखिए यदि आप यूट्यूब देख करके और नोट्स बनाइएगा तो आपको देखिए यहाँ पर बहुत प्रॉब्लम होगा। तो आपका सारा नोट्स यहाँ पर और उसके साथ सोल्यूशन सारा चीज़ बना बनाया हुआ ट्रिकली और साथ में बेसिकली सब चीज़ मिल रहा है आपको, तो आप यहाँ से तैयारी जरूर कीजिएगा। तो चलिए हमने वहाँ पर आपको बनाना बता दिया। अब यहाँ पर देखिए जो हमारे साथ जुड़ करके तैयारी करते हैं उनके लिए यहाँ पर सारे अच्छे तरह से आपको जो है सॉल्यूशन बना करके लॉन्ग प्रोसेस में भी और शॉर्ट प्रोसेस में भी दे दिया जाता है, जिससे कि आप तैयारी कर सकें और समय की बचत आपको हो सके। और विशेष दिक्कत होने पर आप ऑफलाइन क्लास के जैसा हमारे साथ जुड़ करके तैयारी भी चल रही है तो आप ऑफलाइन की जैसा भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा आप, द्विघात समीकरण three x square plus five x plus nine बराबर जीरो के मूलों का योगफल है। Three x square plus five x plus nine बराबर जीरो के मूलों का योगफल है। चलिए ये आपको बना करके बतलाना है, आप बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। ये आप सभी के लिए है यहाँ पर, क्योंकि इसके पहले हमने बता दिया है। एक प्रश्न है, पाई एक संख्या है, ये भी प्रश्न आपका आया हुआ प्रश्न ऑब्जेक्टिव में। पाई एक संख्या है, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, पूर्णांक संख्या या कोई नहीं। पाई किस प्रकार की संख्या है, ठीक है। तो पाई जो संख्या है वो कौन सी संख्या है, हमेशा जो है वो अपरिमेय रहती है ना। पाई जो है हमेशा कौन सी संख्या है, अपरिमेय संख्या है। झारखंड में पूछे गए प्रश्न में ये शामिल है। नेक्स्ट प्रश्न है, बिंदु छः पाँच, बिंदु छः पाँच में एक्स का नियामक है, बिंदु छः पाँच में एक्स का नियामक है, छः है, माइनस पाँच है, माइनस छः है या कोई नहीं, ठीक है। देखिए ये, ये जो प्रश्न है आपका किसका है, तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जिसको हम निर्देशांक ज्यामिति, यहाँ से देखिए आपको झारखंड में कोई भी परीक्षा अभी तक हो रहा है, निर्देशांक ज्यामिति जो तीन गो पाठ है उसको आप देख लीजिएगा, वहाँ से तीन प्रश्न आपका रहता है। आपका क्या प्रश्न रहता है, तीन प्रश्न आपके एग्जाम में अभी झारखंड में आ रहे हैं। तो निर्देशांक ज्यामिति से सारा चीज़ इसी प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत हम लोग कर लेंगे, और नहीं तो क्लास वाइज जो यहाँ पर है चैप्टर वाइज वो भी नोट्स बन गया है, उसको भी आप लोग देख लीजिएगा, उसको भी हम यहाँ पर बहुत जल्द आप लोगों के लिए ला देंगे, ठीक है। तो बिंदु छः पाँच, तो देखिए यहाँ पर जो भी बिंदु मान लीजिए शुरू बार दिया हुआ तो बिंदु ए है, ए का छः और पाँच होता है, ठीक है। तो इसमें x का नियामक कौन होता है, तो देखिए जो पहला बार लिखा जाता है वो x होता है और जो दूसरा बार लिखा जाता है वो y होता है, ठीक है। तो बिंदु जब भी आप कभी लेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में दो तीन, तो इसमें x का मान दो है, y का मान तीन है। हमेशा x और y लिखाता है, पहले x लिखाता है फिर y लिखाता है। तो x का मान पूछ दे तो दो बताना होगा और y का मान पूछ दे तो तीन मान बताना होगा, ठीक है। इसको आप याद रख लीजिएगा। तो यही इसका आंसर था। तो कितना हो जाएगा आ, का मान, तो माइनस पाँच हो जाएगा। माइनस पाँच किसमें है, बी में है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा x का मान, तो x का मान हो गया कितना, छः हो गया, और y का मान अगर पूछा तो कितना हो गया, माइनस पाँच हो गया। पूछा किसका है, x का मान, तो x का मान कितना होगा, छः होगा। छः आपका किसमें है आंसर, तो छः आप देखिए a में है, तो a आपका राइट आंसर हो गया। देखिए यहाँ पर बना हुआ है सारा तरह से, इस तरह से आप देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी से भी एक प्रश्न रहेगा आपका, एक चार सात दस का कौन सा पद अट्ठासी है। समांतर श्रेणी, जैसे हम लोग श्रेणी लिखते हैं एक चार सात दस का कौन सा पद अट्ठासी, अट्ठासी मतलब अ, अ, कौन सा पद माने अंतिमवा पद पूछ रहा है, ठीक है। तो ये पहला पद है, दूसरा पद है, ये तीसरा पद है, ये चौथा पद है, पद है, तो कौन सा पद अट्ठासी होगा, इसलिए इसको लास्ट आप कर लीजिएगा अट्ठासी। अभी कौन सा पद है, चौथा पद है कि पांचवा पद है, यानी एन हम लोग को निकालना है। क्या निकालना है, एन। ये पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद, यानी अट्ठासीवां जो है कौन सा पद है, दसवां पद है, बीसवां पद है, पच्चीसवां पद है, ये आपको बतलाना है, ठीक है। तो सीरीज इस तरह से बना लीजिएगा, कौन सा पद होगा, तो सीरीज किस तरह से हो गया, एक चार सात दस और डॉट डॉट डॉट, कौन सा पद अट्ठासी, यानी अंतिमवा पद पूछ रहा है, अट्ठासी दिया हुआ है, कौन सा पद अट्ठासी मतलब अंतिम पद दिया हुआ है, अब इसी में पता करना है। तो इसमें देखिए पहला वाला को क्या कहते हैं, ए कहते हैं, तो पहला पद ए हो गया। अब डी यदि हमको निकालना रहता तो क्या करते हैं, दूसरा में से पहला को घटाते हैं, तीसरा में से दूसरा को घटाते हैं, चौथा मैंने हमेशा आगे वाला में से पीछे वाला घटाइएगा। तो डी बराबर चार में से एक घटा सकते हैं आप, यहाँ सात में से चार घटा सकते हैं, तो डी आपका कितना निकल रहा है, तीन निकल रहा है। डी कितना, डी। तो देखिए कोई भी चीज़ आपको एपी में जब भी पढ़ना है तो ए और डी आपको निकाल ही लेना है, तभी आप आगे का काम कर पाइएगा, ठीक है। तो ए और डी आप निकाल लिए। अब रही बात यहाँ पर पूछ क्या रहा है आपसे, एन पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, एन, और ए एन दिया हुआ है अंतिमवा पद, ए एन क्या दिया हुआ है, अंतिम पद कितना दिया हुआ है, अट्ठासी दिया हुआ है, ठीक है। कितना दिया हुआ है, अट्ठासी।
अब चलिए देखते हैं, तो पूछा कौन सा पद अट्ठासी था, आप इस सूत्र का प्रयोग कीजिएगा, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D हो गया। ए एन कितना है आपके पास, देखिए अट्ठासी है, तो अट्ठासी बराबर ए, ए का मान कितना है वन है, प्लस एन माइनस वन, तो N minus one into D, D कितना आपके पास आया है, थ्री आया है, यही आया है ना। सॉल्व कीजिएगा आप तो हो जाएगा आपका कितना अट्ठासी, और ये प्लस वन है इसको इधर ले लाइए तो माइनस वन बराबर कितना हो गया, थ्री से एन में गुना कीजिएगा तो थ्री एन, और थ्री से माइनस वन में गुना कीजिएगा तो माइनस थ्री। अट्ठासी में से एक गया तो कितना बच गया सतासी। अब देखिए इधर भी अंक है तो अंक अंक वाला को एक साइड कर लेंगे हम लोग, तो अगर माइनस तीन को बाउंड्री पार करेंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस तीन, माइनस वाला प्लस में, तो सतासी प्लस तीन बराबर कितना हो गया थ्री एन। अब देखिए यहाँ पर सतासी प्लस तीन को आप सोल्व कीजिएगा तो कितना होगा, सतासी और तीन नब्बे हो जाएगा, सतासी तीन नब्बे और बराबर कितना हो गया थ्री एन। दोनों गुना में है तो आप काट सकते हैं, तीन एकम तीन और तीन से कितने बार में कटा तीस बार में, तो एन का मान कितना आ गया आपका तीस आ गया, यानी तीसवां पद जो है आपको कितना होगा अट्ठासी होगा, ठीक है। तो तीसवां पद किस में है, सी में है, तो ये आपका राइट आंसर हो गया। बाकी इसका विशेष नोट्स आप चाहते हैं तो आपको देखिए जो यहाँ पर बहुत से लोग जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ करके आपकी पढ़ाई ऑफलाइन ऑनलाइन सारी चल रही है, चाहे आप जेट की तैयारी कर रहे हैं चाहे आप जेटेट की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें भी मैथ सिलेबस है यहीं से आपको हंड्रेड परसेंट भिड़ने वाला है, इसलिए मैथ के लिए तो आप जरूर यहाँ जुड़ जाइएगा, ठीक है। बाकी सभी सब्जेक्ट की तैयारियाँ आपका चल रही है, चाहे आप जेटेट की तैयारी कर रहे हैं, आकलन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, चाहे सहायक आचार्य की तैयारी कर रहे हैं या जेएसएससी का कोई भी हो, यहाँ से जरूर कवर अप करेंगे, आप नोट्स यहाँ से लेकर के ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए इस तरह से बना हुआ है, देखिए यहाँ पर जो लिए हैं उनको यहाँ से सारा चीज़ प्रोवाइड कर दिया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, दो संख्या ए और नौ का लस छत्तीस तथा मस दो है तो ए का मान क्या होगा। ये एम वी वी आई प्रश्न है, साथ ही अभी तक जे एस एस सी में तीन बार पूछा गया प्रश्न है, और आपका झारखंड में क्या सभी एग्जाम में ये लस मस ये जो है आपका क्लास टेंथ का आप देखिएगा तो चैप्टर जो है टू का आपका यहाँ पर प्रश्न दिया गया है, ठीक है। ये प्रश्न आपको यहाँ से लस मस से एक रहता ही रहता है आपके एग्जाम में ना। अब देखिए यहाँ पर <clears throat> दो संख्या, दो संख्या यानी पहली संख्या, पहली संख्या कितना दिया हुआ है ए है, और ये दूसरी संख्या, दूसरी संख्या कितना है नौ है, दूसरी संख्या नौ है। लस देखिए कितना दे दिया है, लस जो आपको दे दिया है वो दे दिया है छत्तीस, और मस देखिए कितना दे दिया है, मस जो आपको दे दिया है दो, यही दिया हुआ है ना। चलिए इसका आप फार्मूला जानते होंगे, क्या जानते हैं, तो पहली संख्या क्या जानते हैं आपको, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर लस और गुने में क्या होता है, गुने में मस होता है ना। तो पहली संख्या कितना था ए, दूसरी संख्या कितना था नौ, बराबर क्या हो गया लस लस कितना है यहाँ पर देखिए छत्तीस और मस कितना है दो है, ठीक है। ये सभी गुना में है तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए काट सकते हैं, और नहीं पता चलता है तो ए को नौ से गुना करेंगे तो नाइन ए बराबर छत्तीस गुने दो लिख देंगे, और ए बराबर क्या करेंगे तो ये गुना में है, ए के साथ जो गुना में है वो जब बाउंड्री पार करेगा तो किस में जाएगा, भाग में जाएगा, तो नाइन यहाँ पर हो जाएगा और नौ से ये कट जाएगा छत्तीस चार बार में, नौ चौके छत्तीस और हो जाएगा चार दूनी आठ, यानी ए बराबर आठ। तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी, आठ हो जाएगी। ए बराबर आपका आठ आया है। आपसे पूछा गया कि ए का मान क्या है, तो ए का मान आठ हो गया, ठीक है। इस तरह से आप शॉर्ट में बना लीजिएगा और विशेष डिटेल्स के लिए नीचे आ, नीचे जो है आपको बना बनाया हुआ नोट्स पीडीएफ मिल रहा है, जिसके लिए आपको जुड़ने की सिर्फ आवश्यकता है। आप अभी अभी वीडियो देखने के बाद कॉल करके मोबाइल नंबर दिया गया है, आप जल्द से जल्द जुड़ें, जिससे मैथ का जो आपको पेपर है वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ से भिड़ने वाला है। अगला प्रश्न है इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन सा पद शून्य होगा। इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन सा पद शून्य होगा बताना है, ठीक है। इक्कीस है, फिर अठारह है, फिर पंद्रह है, कौन सा पद शून्य होगा आपको बताना है। तो ये लास्ट शून्य बोल रहा है, लास्ट में कौन सा पद शून्य होगा, यानी यहाँ पर क्या होगा आपका शून्य दिया हुआ है, ठीक है। अब इसमें हम लोग चुन लेते हैं, ये पहला पद है, ये डी निकालेंगे हम तो अठारह में से इक्कीस घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा, पंद्रह में से यदि अठारह घटाएंगे तो माइनस तीन आएगा, यानी डी का मान माइनस तीन हो गया और ए एन बराबर कितना हो गया जीरो। इसके पहले ही प्रश्न था, अब इसी पर आप इसको कंप्लीट कीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D होता है। ए एन देखिए जीरो है और ए आपका कितना था इक्कीस है और प्लस एन माइनस वन, तो एन माइनस वन और इंटू डी, डी कितना आपका आया है माइनस थ्री आया है, डी कितना आया है माइनस थ्री आया है। आप इसी को गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा जीरो, ये जीरो बराबर हो जाएगा इक्कीस प्लस माइनस थ्री से एन में गुना करेंगे तो कितना आएगा माइनस थ्री एन आएगा, और माइनस थ्री से माइनस वन में गुना करेंगे तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब देखिए यहाँ पर ये आपको हो गया यहाँ पर इक्कीस, अब जीरो बराबर तो यहाँ पर प्लस प्लस वाले हम लोग कर लेंगे तो ये देखिए माइनस थ्री एन, ये किस में है माइनस में है, तो इसको हम ले लाते हैं बाउंड्री के पार, यानी जीरो प्लस थ्री एन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एन बराबर इधर कितना बच जाएगा इक्कीस प्लस तीन, इक्कीस प्लस तीन हो जाएगा। अब कितना हो जाएगा तो हमारा, तो थ्री एन बराबर इक्कीस प्लस तीन यानी हो गया चौबीस। अब एन बराबर ये बाउंड्री पार करेगा तो जो दाहिने तरफ जाएगा वो आपका गुना में है ये तो भाग में जाएगा, तो भाग मतलब यहाँ नीचे आएगा तो चौबीस बट्टे तीन होगा, तीन अट्ठे चौबीस होगा और एन बराबर कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, यानी आठवां पद जो है शून्य होगा। आठवां पद क्या होगा शून्य होगा, तो इसका राइट आंसर आठवां पद होगा। अब विशेष जो जुड़े हैं उनके लिए यहाँ पर ट्रिकली बना हुआ है, आप सभी देख लेंगे, इसी तरह से आपको बनाना है ना। चलिए अगला प्रश्न है, किसी वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करें। ये जेएसएससी में अभी तक पांच बार पूछा गया प्रश्न है। वृत्त का परिमाप ये जो है क्षेत्रमिति के अंतर्गत है और क्षेत्रमिति से आपका एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट रहेगा आपके एग्जाम। एक प्रश्न नहीं कह लीजिए दो से तीन प्रश्न आपका यहाँ पर एग्जाम में पूछ दिया जाता है क्षेत्रमिति से, ठीक है। आप इसको जरूर बना लीजिएगा, बहुत ही ईजी होते हैं लेकिन छोड़ के आना पड़ता है। किसी वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले फॉर्मूला को याद कीजिए, वृत्त का परिमाप या उसी को हम लोग कहते हैं परिधि, क्या होता है टू पाई आर, और क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल कितना होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये दोनों जब फॉर्मूला याद रहेगा तो आप बना लीजिएगा। अब देखिए इससे पूछा है कि अनुपात, तो वृत्त का परिमाप यहाँ पर क्या लिखेंगे, वृत्त का परिमाप उसी को परिधि भी कहते हैं, याद रखिएगा, और वृत्त का क्षेत्रफल ये लिख लेना है आपको। और वृत्त का परिमाप या परिधि बराबर होता है टू पाई आर, और वृत्त का क्षेत्रफल बराबर होता है देखिए पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए पाई पाई आपका क्या हो गया, कट गया। आ, अब देखेंगे आप यहाँ पर बच गया मेरे पास टू are बराबर आर स्क्वायर. तो देखिएगा यहाँ पर आप देखेंगे टू are, तो टू गुने आर और बट्टा आर स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, आर गुने आर लिख सकते हैं। एक आर और एक आर और कट गया, यानी बच गया टू बाई are, या इसी को लिखेंगे टू अनुपात आर. अब जिस तरह का आपका वहाँ पर आंसर होगा देख लीजिएगा, तो इसी तरह से आपका आंसर होगा दो अनुपात आर यहाँ पर मिल गया, इससे मिल गया सी में मिल गया, तो सी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के प्रश्न देख लीजिएगा, यहाँ पर बाकी बना हुआ है कि वीडियो से आपको देख करके नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। वीडियो से आपको देख करके नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है। चलिए अगला देखिएगा, समांतर श्रेणी छः तेरह बीस दो सौ सोलह का मध्य पद है, ठीक है। मध्य पद का एक प्रश्न आता है, इसका बहुत ही जो है ट्रिकी आपको बनाना पड़ेगा। तो समांतर श्रेणी में मध्य पद बराबर होता है, देखिए ये हो गया आपका क्या चाहिए, प्रथम पद हो गया, इसको प्रथम पद कहते हैं, और लास्ट में दिया हुआ रहता है उसको क्या कहते हैं, अंतिम पद कहते हैं। तो मध्य पद बराबर जब भी निकालना हो आपको तो आप क्या कीजिएगा, इसका फॉर्मूला होता है प्रथम पद ना, क्या कीजिएगा, प्रथम पद प्लस अंतिम पद, प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे दो कर दीजिएगा। प्रथम पद कितना है आपका छः है, अंतिम पद कितना है दो सौ सोलह है, और बट्टा दो कर दीजिएगा, दो सौ सोलह में छः जोड़िएगा तो कितना होगा दो सौ बाईस, बट्टा दो कर दीजिएगा, दो से कम एक सौ ग्यारह बार में कट गया, यानी मध्य पद इसका कितना हो गया एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह किसमें ऑप्शन है, सी में है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी नोट्स नीचे बने हुए हैं, सभी कोई देख लीजिएगा। अगला है चार छः आठ का बीसवां पद क्या होगा, पूछा है आपको बीसवां पद, यानी ए दिया हुआ है आपको कितना, चार दिया हुआ है, और डी इसका जब आप निकालेंगे तो कैसे करते हैं, दूसरा का ये पहला दूसरा तीसरा हुआ तो दूसरा में से पहला घटाइएगा तो छः में से चार दो, तीसरा में से दूसरा घटाइएगा तो आठ में से छः दो, तो डी डी हो गया। बीसवां पद पूछ रहा है, यानी एन का मान कितना दिया हुआ है, बीस दिया हुआ है, ठीक है। बीसवां पद क्या होगा, एन का मान बीस दिया हुआ है। तो आपको पता है ए एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. तो ए के जगह पर बीस है, ए के जगह पर बीस, तो ए बीस जब आपको निकालना होगा तो इसका सूत्र हो जाएगा ए प्लस उन्नीस डी, ठीक है। जब बीसवां पद निकालना होगा तभी पूछ दे तो ए बीस का मान कितना हो जाएगा, ए प्लस उन्नीस डी। अब बोलिएगा कैसे हो रहा है, तो ए एन का फॉर्मूला देखिए होता है A plus N minus one into D. तो यहाँ पर बीस है तो एन के जगह पर कितना रखिएगा, बीस माइनस वन इंटू डी, तो उन्नीस डी होगा ना, तो उसी को ए प्लस उन्नीस डी हम लोग कहते हैं, ठीक है। और इक्कीसवां पद निकालना होगा तो क्या होगा, ए प्लस बीस डी होगा, क्या होगा, ए प्लस बीस डी, ठीक है। अब चलिए देखते हैं यहाँ पे, तो बीसवां पद यानी ए बीस बराबर हो गया कितना, ए प्लस उन्नीस डी हो गया, ए प्लस उन्नीस डी। ए का मान कितना है आपके पास, देखिए चार है गुने उन्नीस की जगह डी का मान कितना निकला, तो छः में से चार गया तो दो, आठ में से छः गया तो दो, यानी दो निकल रहा है। तो यहाँ पर चार प्लस कितना हो गया, उन्नीस गुने दो हो गया, तो चार प्लस उन्नीस गुने दो करेंगे तो कितना आएगा, अड़तीस आ जाएगा। अड़तीस और चार कितना होता है, बयालीस होता है। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए, चाहे आप मैथ्स की तैयारी करना चाह रहे होंगे, आप चाहे सोशल साइंस चाहे विज्ञान, आपको सारा J C R T text book का यहाँ पर नोट्स इसी तरह से सरलीकरण के साथ पूरा J C R T N C R T का पीडीएफ बना हुआ है। आप यहाँ से जरूर एक बार परचेज करके एग्जाम में, चाहे आप झारखंड में कोनो भी एग्जाम दे रहे हो, सिलेबस में आपका मैथ है, जीके है, जीएस है, पर्यावरण है, सीडीपी है, तो आप यहाँ से जरूर जुड़ करके तैयारी कर लीजिएगा। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।